Krishify से सुरेश तिवारी, सभी किसान भाइयों को नमस्कार। आज मैं आपको ये माइक्रो न्यूट्रेंट और 18 18 18 का स्प्रे इसमें करवाया था। एक तो कल्ला निकलते समय इसमें करवाया था 18 18 18 का 10 ग्राम पर लीटर, जिसके लिए ये देखिए इसमें किल्ले भी ज़्यादा आए हैं, बालियाँ भी लंबी हुई हैं और अच्छा दिख रहा है। इसीलिए मैं आपको ये प्लाट दिखा रहा हूँ। और इसी बगल में मैंने इसका स्प्रे नहीं करवाया था किसान को दिखाने के लिए। ये देखिए, इसकी बालियाँ छोटी छोटी आई हैं। ये देखिए, कितनी छोटी छोटी बालियाँ हैं। देख रहे हैं आपको? इतनी छोटी छोटी बालियाँ इसमें अठारह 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 का स्प्रे नहीं किया गया है। ये देखिए, इधर वाले प्लाट में किया गया है। ये लंबी लंबी बालियाँ आपने देखा? इसीलिए मैं किसान भाइयों से कहता हूँ कि कल्ला निकलते समय इसमें 10 ग्राम पर लीटर ज़रूर अट्ठारह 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 का स्प्रे करें। और दूसरा स्प्रे मैंने इसमें एक करवाया है ज़ीरो ज़ीरो पचास का 10 ग्राम पर लीटर, जिसके फलस्वरूप ये दाने देखिए अच्छे पड़ रहे हैं इसमें, कितने अच्छे पड़ रहे हैं। और ये बगल वाला प्लाट भी आपको मैं दिखाऊँगा, आज सारे प्लाट मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये बगल वाला प्लाट देखिए, इसमें किसान भाई ने नहीं किया है, नहीं किया जिसके लिए इनकी बालियाँ देखिए कैसे हैं, आपको खुद दिख रहे हैं ना इसके। मैं आपको एक एक पौधा दिखा रहा हूँ। ये देखिए, इसमें अट्ठारह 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 और ज़ीरो ज़ीरो पचास का स्प्रे नहीं किया गया है। ये दूसरा प्लाट मैं बगल में दिखा रहा हूँ। ये देखिए, दोनों प्लाट है अगल बगल, ये मेड़ पे मैं खड़ा हूँ एकदम, दोनों तरफ़ का मैं आपको दिखाऊँगा आज। इधर का देखिए, इसमें अट्ठारह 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 और ज़ीरो ज़ीरो पचास का स्प्रे हुआ है। फलस्वरूप बालियाँ लंबी, कल्ले ज़्यादा और पैदावार भी अच्छी होगी। और दूसरी इसमें एक चीज़ और स्प्रे करवाया है मैंने, गाभा के समय इसमें प्रोपिकोनाजोल 25 इसी का 1.5 ml पर लीटर स्प्रे हुआ है, जिसके फलस्वरूप इसमें रोग नहीं आया है कोई। जो ये करनाल बंट ना लगता था, चूरन जैसा बन जाता था दाने के स्थान पे, वो नहीं बना है। इसलिए मैं सभी किसान भाइयों से कहना चाहूँगा कि ये अट्ठारह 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 का कल्ले लेते समय 10 ग्राम पर लीटर और फूल निकलने के पहले 10 ग्राम पर लीटर दो बार तो ज़रूर छोड़ें। और तीसरी बार जब बाली निकलने को हो तो आप ज़ीरो ज़ीरो पचास का 10 ग्राम पर लीटर स्प्रे करें। और उसी दो दिन बाद प्रोपिकोनाजोल 25 ईसी का 1.5 ml पर लीटर का स्प्रे करें, जिससे रोग नहीं लगेंगे। ये जो करनाल बंट लगता था ना पहले, इसमें करनाल बंट लगता था, जो दाने के स्थान पे चूर्ण बन जाता था, जिससे बहुत ही नुकसान होता था फ़सलों में। इन रोगों से बच जाएगा। इस इधर देखिए किसान ने नहीं डाला है। एक प्लांट मुझको मिला जिसमें एक करनाल बंट का देखिए रोग भी है। ये देखिए काला दिख रहा है वो काला धब्बा, ये काला धब्बा जिस खेत में प्रोपिकोनाजोल डाला गया उसमें नहीं मिलेगा। इसलिए सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि अपने अपने खेतों में 18 18 18 10 ग्राम पर लीटर और बाली निकलने के पहले ज़ीरो ज़ीरो पचास दस ग्राम पर लीटर ज़रूर डालें, जिससे आपके फ़सल अच्छे हों। अब आज यहीं तक, अगली बार फिर मिलेंगे दूसरी फ़सल के साथ। मैं Krishify से सुरेश तिवारी, धन्यवाद।